दोस्तों नमस्कार, कर्नल Ajay CEO Ajayastromoneyguru first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूं। आज 30 नवंबर सन 2023। दोस्तों पल्सेज के ऊपर देश का पहला चैनल है जो लगातार अपडेट और विश्लेषण आप तक प्रदान करता है। याद कीजिए आपको हमने लगभग साढ़े तीन चार महीने पहले चना, काबुली चना और पल्सेज पे जो अपडेट दिए थे वो अक्षत सत्य साबित हुए हैं। दोस्तों पिछले कुछ सप्ताह से उड़द और तुअर के अंदर कुछ करेक्शंस देखे गए थे, कुछ गिरावट देखी गई थी, लेकिन आज की स्थिति क्या है, आगे क्या रहने की संभावना है, जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से। दोस्तों हमने साल 2023 का एक लक्ष्य निर्धारित किया था, एक करोड़ व्यू और एक लाख सब्सक्राइबर। दोस्तों लगभग निन्यानवे लाख तीस हजार के आसपास हमारे सब्सक्राइब व्यू हो गए हैं। साथ साथ सब्सक्राइबर भी सत्तानवे हजार से अधिक, सत्तानवे हजार छह सौ के आसपास हमारे सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। दोस्तों एक लाख सब्सक्राइबर्स का लक्ष्य जल्द ही पूरा होने वाला है। आपको भी यदि हमारा चैनल पसंद आता है तो उसको सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। दोस्तों सबसे पहले तो 29 नवंबर को यानी कल अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में और बंदरगाहों पर क्या भाव रहे दालों के आपसे रूबरू करा रहे हैं। चेन्नई पोर्ट तुअर लेमन नवंबर मंथ दस हज़ार पाँच सौ, दिसंबर मंथ दस हज़ार पाँच सौ और जनवरी फरवरी नौ हज़ार सात सौ पचास के भाव। ये हैं तुअर लेमन के भाव। चेन्नई पोर्ट पे उड़द एफ ए क्यू दो हज़ार तेईस नवंबर के आठ हज़ार सात सौ पचास रुपये की तेजी और दिसंबर आठ हज़ार सात सौ, इसमें भी पचास रुपये की तेजी है। उड़द एस क्यू क्वालिटी 2023 नवंबर नौ हज़ार छः सौ पचहत्तर पचास की तेजी और दिसंबर नौ हज़ार छः सौ पचहत्तर पचास की तेजी, जनवरी नौ हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये के भाव हैं। अब दिल्ली के हाजिर बाजारों के भाव भी आपसे शेयर कर लेते हैं। दिल्ली में तुअर लेमन ग्यारह ग्यारह हज़ार पचास रुपये, तुअर महाराष्ट्र ग्यारह हज़ार एक सौ पचास और उड़द एफ क्यू दो हज़ार तेईस नौ हज़ार पचास से नौ हज़ार पचहत्तर, एस क्यू दो हज़ार तेईस के अंदर भाव दस हज़ार रुपये, यहाँ पचास रुपये की तेजी है। ये थे ताज़ा अपडेट। आप जानिए आगे की रिपोर्ट। गौरतलब है कि लगभग पाँच से सात दिनों में तुअर के दाम छः रुपये प्रति किलो तक टूटकर एक सौ सात रुपये लेमन बनने के बाद चेन्नई में अब स्टॉक की शॉर्टेज बताई जा रही है। गत तीन दिनों के अंदर महाराष्ट्र और कर्नाटक में बरसात से तुअर की फसल को कुछ नुकसान होने का खतरा भी बड़ा बताया जा रहा है। साथ साथ ये भी एक देखने को मिला है कि चेन्नई से दाल मिलों की पकड़ एमपी लाइन की मिलों की बढ़ जाने के कारण भावों के अंदर अब एक सौ पाँच रुपये के दाम बताए जा रहे हैं। दिल्ली का चार रुपये से कम का भाड़ा भी जोड़ें तो ये एक सौ सात रुपये बढ़ने की संभावना है। और गौरतलब है कि अभी एमपी, महाराष्ट्र और कर्नाटक की फसल तैयार खड़ी है और कुछ क्षेत्रों में दाने पड़ रहे हैं। उनसे पिछले तीन दिनों की बरसात से फसल खराब होने का खतरा से वहां के किसान बताने लगे हैं। इसी वजह से लेमन तुअर में एक बार फिर नए कारोबारी एवं दाल मिलें खरीदारी करने में आगे आने लग रहे हैं। दोस्तों, महाराष्ट्र एवं कर्नाटक दोनों ही राज्यों में तुअर के ऊंचे भाव को देखकर किसानों ने बिजाई अधिक किया था, इसमें कोई दोराय या कोई संशय नहीं है। लेकिन मौसम की अनु, अनुकूलता और प्रतिकूलता से भी प्रभाव पड़ता है। अभी मौसम प्रतिकूल है और प्रति हेक्टर प्रोडक्टिविटी यानी उत्पादकता घटने के भी संभावना बन गई है। दूसरी ओर रंगून से चेन्नई में आज की तारीख से आयात करने पर एक सौ आठ रुपये से कम का पड़ता नहीं लग रहा है। उससे भी देखकर कम से कम इसके भावों के अंदर, अब तुअर के भावों के अंदर एक नया समीकरण बन सकता है। दोस्तों, गर्मी की फसल एमपी, यूपी, बिहार व झारखंड में होती है, लेकिन वहां सब्जियों का प्रचलन ज़्यादा बढ़ जाने के कारण तुअर की बिजाई में तेजी के बावजूद भी किसानों ने इस बार बिजाई कम करेंगे। बिहार और यूपी में टमाटर और गोभी की अधिक बिजाई हुई है और सब्जी वाली मटर की बिजाई में भी 40 प्रतिशत की अधिक बढ़ोतरी है। दोस्तों, ये थी तुअर के ऊपर एक अपडेट। अब जानिए उड़द की कहानी। दोस्तों, उड़द के अंदर पिछले पाँच सात दिन के अंदर लगभग आठ रुपये की टूटत देखी गई और चेन्नई से के जो भाव हमने आपको अपडेट किए हैं उसको हम देखें तो वहाँ से माल मंगाने से तीन रुपये प्रति किलो का भाड़ा और बाकी चीज़ें देखें तो तो बाज़ार में भाव ऊंचे हो गए हैं। उड़द की फसल प्रांत वाइज यानी क्षेत्र वाइज अलग अलग महीनों में खरीफ की फसल आती है। इसमें यदि हम मेन फसल देखें तो सितंबर अक्टूबर में महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ एवं यूपी के इलाकों में आने की आ चुकी है और काफ़ी हद तक उसका माल बिक भी चुका है, क्योंकि पहले से ही देसी उड़द रंगून माल से नीचे भाव होने के चलते लोकल दाल मिल काफ़ी खरीदारी कर चुके हैं। दिल्ली एनसीआर की मिलों के लिए रंगूनी माल ही अब अवेलेबल है। पिछले 25 दिनों से सहारनपुर गंगो लाइन से खरीफ की सीजन की उड़द आ रही थी, जो कि लगभग 100 से 100 रुपये, एक सौ एक रुपये प्रति किलो की पहुंच के बिकने के बाद वर्तमान में ये लगभग अट्ठासी रुपये प्रति किलो रह गई है। दूसरी ओर मंडियों में सब्जियों सब्जियों का दबाव बढ़ जाने के कारण रंगूनी उड़द की भी थोड़ी सी डिमांड कम बताई जा रही है। दोस्तों, कुल मिला के अब तुअर और उड़द एक महत्वपूर्ण दोराहे पे खड़ी है कि दिसंबर महीना इसके लिए एक निर्णायक साबित होगा। क्या ये तेजी का होगा या मंदी का? विशेष रिसर्च रिपोर्ट के लिए संपर्क करें। दोस्तों, तेजी आने के बाद तेजी और मंदी आने के बाद मंदी कहने से कोई फायदा कभी नहीं हुआ। याद कीजिए, उड़द, मसूर, तुअर, चना, इन सभी पर हमारे अग्रिम अनुमान सत्य साबित हुए हैं। तिलहन, दलहन, मसाला, इन सभी की जानकारियां उपलब्ध हैं। आज ही संपर्क करें, नंबर स्क्रीन पे दिए गए हैं।